Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं लिथियम पे, जो कि हाल ही में चर्चा में बना हुआ है। Rajasthan के Nagaur जिले में लिथियम का बड़ा भंडार मिला है। कहा जा रहा है कि नए भंडार से देश की लिथियम संबंधी 80% जरूरत पूरी हो जाएगी। फिलहाल भारत लिथियम के लिए दूसरे देशों पर निर्भर है। उन देशों में चीन भी शामिल है। आसार है कि आने वाले समय में लिथियम के लिए हमें चीन पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। इससे पहले जनवरी में ही Jammu and Kashmir के रियासी जिले से भी लिथियम का बड़ा रिजर्व मिल चुका है और उससे भी पहले कर्नाटक में भी लिथियम पाया जा चुका है। नया भंडार जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को Degana में रेवंत डूंगरी इलाके में एक सर्वे के दौरान मिला। माना जा रहा है कि ये वाला भंडार Jammu and Kashmir से मिले भंडार से काफी बड़ा है। Degana की जिस पहाड़ी पर लिथियम के भंडार मिले हैं, वहां साल 1914 में अंग्रेजों ने टंगस्टन ढूंढा था। पिछले कई सालों से यहां खनन का काम बंद पड़ा रहा। अब टंगस्टन के साथ साथ लिथियम का भंडार मिलना देश के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। ये उपलब्धि क्यों है और लिथियम का क्या महत्व है, इससे पहले हम जानेंगे कि लिथियम है क्या। लिथियम एक अलोह धातु है जिसका उपयोग मोबाइल, लैपटॉप, इलेक्ट्रॉनिक वाहन और अन्य चार्जेबल बैटरी बनाने में किया जाता है। लिथियम दुनिया की सबसे नर्म और हल्की धातु भी है। यह इतनी नर्म होती है कि कोई इसे सब्जी के चाकू से काट ले और हल्की इतनी कि पानी में रख दो तो ये तैरने लगे। यह रासायनिक ऊर्जा को स्टोर करती है और इसे विद्युत ऊर्जा में बदलती है। लिथियम आज घर में हर चार्जेबल इलेक्ट्रॉनिक और बैटरी से चलने वाले गैजेट में मौजूद है। इसी वजह से दुनिया भर में लिथियम की जबरदस्त डिमांड है। वैश्विक मांग के कारण इसे व्हाइट गोल्ड भी कहा जाता है। लिथियम एक वैसा ही धातु है जैसे लोहा, सोना और चांदी है। मानक परिस्थितियों में लिथियम को सबसे हल्की धातु और सबसे हल्का ठोस तत्व माना जाता है। एक टन लिथियम की मार्केट वैल्यू की अगर बात करें तो ये लगभग अट्ठावन लाख रुपए होती है। लिथियम मुख्य तौर पर बैटरी बनाने में यूज किया जाता है। 70 के दशक में जब दुनिया में तेल का संकट आया तो हम एनर्जी के दूसरे इंतजाम करने के लिए मजबूर हो गए। बिजली से चलने वाली हर चीज में बैटरी लगने लगी। Mobile phone, camera, laptop, computer तक सब में लिथियम बैटरी लगने लगी। इतना ही नहीं, पेट्रोल डीजल से चलने वाली गाड़ियों में भी लिथियम बैटरी लग गई। इलेक्ट्रॉनिक वाहनों में भी यही बैटरी होती है। इसके दो बड़े फायदे होते हैं। पहला, इस बैटरी ने हमें तार के जंजाल से आज़ाद कर दिया और दूसरा, लिथियम बैटरी पेट्रोल डीजल का विकल्प बन गई। इलेक्ट्रॉनिक वाहनों के लिए बैटरी टेक्नोलॉजी को काफ़ी तेज़ रफ्तार से अपडेट किया जा रहा है। इस समय हर बैटरी पैक के लिए लगभग 8 किलो लिथियम की ज़रूरत होती है। भारत का आर्थिक रूप से निकालने योग्य लिथियम भंडार एक सौ 3.4 मिलियन इलेक्ट्रॉनिक कारों को बिजली देने के लिए पर्याप्त होना चाहिए, ऐसा अनुमान है। अब हम बात करेंगे कि भारत को इससे क्या फायदा होगा। इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की ओर शिफ्ट होने का भारत का जो लक्ष्य है उसे इससे बूस्ट मिलेगा, क्योंकि अभी इलेक्ट्रॉनिक कार या दूसरे वाहनों के दाम काफी ज्यादा हैं। इसके पीछे बड़ी वजह यह है कि इसमें लगने वाली बैटरी भारत के दूसरे देशों से मंगवानी पड़ती है। भारत अब तक लिथियम के लिए पूरी तरह से दूसरे देशों पर निर्भर है, यानी कि ऑस्ट्रेलिया और चीन जैसे देशों पर निर्भर है। आंकड़ों के अनुसार भारत अपनी जरूरत का 80% लिथियम चीन से खरीदता है। भारत सरकार का लक्ष्य है कि 2030 तक 30% कार, 70% तक कॉमर्शियल वाहन, 80% तक दो पहिया और तिपहिया वाहन इलेक्ट्रॉनिक हो। Jammu and Kashmir और राजस्थान में मिला भंडार इस लक्ष्य को पाने में बड़ी मदद कर सकता है। भारत इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को मैन्युफैक्चरिंग हब बन सकता है। इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की कीमतों में भी काफ़ी कमी हो जाएगी, क्योंकि इतनी कीमतों में करीब 45% हिस्सा बैटरी का ही होता है। यानी कि जो इलेक्ट्रॉनिक वाहन बनते हैं उसमें सबसे महंगे पार्ट्स में ये बैटरी एक मुख्य भाग होती है। अगर हम बात करें कि भारत के अलावा लिथियम और कहाँ पाया जाता है, तो एक रिपोर्ट के अनुसार जो कि 3 जून 2022 को आई थी, उसके अनुसार बोलीविया में सबसे ज़्यादा लिथियम डिपॉजिट मिलते हैं। इसके बाद चिली, ऑस्ट्रेलिया, चीन और अर्जेंटीना में भी इसके डिपॉजिट मिलते हैं। भारत की पहली बड़ी लिथियम डिपॉजिट की खोज 2 साल पहले कर्नाटक में की गई थी। यहाँ 1600 टन का भंडार मिला था। एक अन्य रिपोर्ट के अनुसार भारत के पास अब दुनिया का 5वां सबसे बड़ा लिथियम भंडार है। इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.